नमस्कार, loktantra में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विनय राय। आज बात होगी रेल हादसों को लेकर हो रही सियासत की और खासतौर से जो लाइफ लाइन है भारत की यात्रा की, खासतौर से रेलवे, उसके साथ क्यों इस तरीके से खिलवाड़ हो रहा है। क्योंकि हमने देखा है आमतौर पर कि जब यात्रा करने के लिए यात्री घर से निकलता है तो रेलवे को अब वो उस तरह के सुरक्षित महसूस नहीं करता जिस तरह से उसके मन में पहले एहसास हुआ करता था। न तो प्लेटफॉर्म पर सफाई है, न तो रेलवे के अंदर सुरक्षा के इंतजाम है। चाहे वो चोरी का मसला हो, चाहे डकैती का मसला हो, लेकिन अब तो पटरियों से ट्रेनों को उतरने की शुरुआत हो चुकी है। आम आदमी अभी एक महीने बने हुए सरकार को, नरेंद्र मोदी की सरकार को, उसको लेकर भी सवाल खड़े करने लगा है कि आखिरकार अच्छे दिन की शुरुआत के मायने क्या होते हैं। क्योंकि सरकार गठन के दिन ही गोरखधाम एक्सप्रेस ट्रेन बस्ती में डिरेल हुई और उसमें उसमें भी कई लोग मारे गए। और आज बीती रात जिस तरीके से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन, जो कि देश की सबसे वीवीआईपी ट्रेन गिनी जाती है, दिल्ली डिब्रूगढ़, जिस तरीके से छपरा में डिरेल हुई, उसमें चार लोगों की जान गई और तकरीबन बारह लोग अभी भी गंभीर रूप से घायल हैं।
कोई भी चीज़, किसी भी तरह का कोई हमला हो या दुर्घटना हो, तकरीबन 90% कहीं ना कहीं लोगों को जानकारी होती है इस बात की कि ये चीज़ हो सकती है। जैसे अगर कोई भी बंद का आह्वान किया जाता है, किसी भी राजनीतिक दल के अगर हम बंद की बात करें तो बंद करने वाले राजनेताओं को, उनके पॉलिटिकल जो कार्यकर्ता हैं उनको, साथ ही साथ रेलवे अधिकारियों को भी इस बात की जानकारी रहती है कि अगर अमुक दिन या फला दिन अगर हमें बंद रखना है तो सबसे पहले हमें रेलवे स्टेशन जाना है, रेलवे ट्रैक्स पर बैठना है, रेलवे को रोकना है, रेलवे की जो संपत्ति है उसका नुकसान पहुँचाना है। किसी भी तरह का कोई आंदोलन हम ले, चाहे वो छात्रों का आंदोलन हो, राजनीतिक आंदोलन हो, आ, किसी आ, किसी का कोई दुख हो, सबसे पहले अगर कोई प्रतिबाधित होता है हम कहते हैं या नुकसान पहुंचाया जाता है, वो रेलवे होती है। ये बात हर आदमी को मालूम है, लेकिन फिर भी आज तक कभी ऐसा नहीं देखा गया कि किसी भी आंदोलन में आंदोलनकारियों को रेलवे प्लेटफॉर्म के अंदर आने से रोका गया हो या रेलवे को नुकसान पहुँचाने से रोका गया हो। ये क्यों नहीं हो पाता, इसका जवाब आज तक किसी भी राजनेता ने, प्रशासनिक अधिकारी ने नहीं दिया। बिहार की बात करें तो विशेष राज्य का दर्जा की मांग होती है, तमाम बड़े नेता रेलवे पर, रेलवे की पटरियों पर जाकर लेट जाते हैं, रेलवे को रोक देते हैं। लेकिन जहां तक आज के हादसे की जो बात है, नक्सली हमले की, नक्सली हमले से इनकार नहीं करने की बात है, जो लोग हमसे बात करते हैं उनकी प्रतिक्रिया लेते हैं। आपसे जानना चाहेंगे कि रेल मंत्री ने खुद कहा कि नक्सली हमले की बात से इनकार नहीं किया जा सकता। इस ये जो इलाका है कहीं ना कहीं नक्सल प्रभावित इलाका है, आपको क्या लगता है ये डर हमेशा बना रहता है इलाके के लोगों को जब भी वो रेलवे में सफ़र करते हैं या ऐसे ही रेलवे के प्लेटफॉर्म्स पर जाते हैं, रेलवे पटरियों के आसपास होते हैं?
जब भी रेलवे में जाते हैं तो डर तो बना रहता है, डर से कोई पीछे नहीं हट। और राजधानी जैसा ट्रेन माने दुर्घटना हो, इसके लिए तो बहुत दुखद की बात है। सरकार कहती है हम बुलेट ट्रेन चलाएंगे और राजधानी जैसा ट्रेन को जब सुरक्षित नहीं है तो बुलेट ट्रेन कैसे वो चला सकते हैं?
बिल्कुल, बुलेट ट्रेन चलाने की बात करिए एक योजना है, लेकिन लोगों का कहना है कि जब राजधानी जो सबसे बेहतर ट्रेन कही जाती है, जब वो सुरक्षित नहीं है तो बुलेट ट्रेन चलेगी कैसे, लोग उसमें सफ़र कैसे करेंगे। आपसे जानना चाहेंगे, नक्सली हमले की बात कही जा रही है, नक्सलियों का हमला हो सकता है ये, पर ये जो इलाका है ऐसा नहीं कि नक्सली आज यहाँ पर आए, काफ़ी वक्त से हैं, तो आपको नहीं लगता है कि जिस तरीके से उनका हमेशा का एक पहला टारगेट रेलवे रहता है, तो इस दिशा में सरकार को, प्रशासन को, रेलवे मंत्रालय को कुछ खास करने की ज़रूरत है?
सर्वप्रथम मृतकों के परिवार और मृतकों के प्रति मेरी गहरी संवेदना है। इतनी बड़ी घटना हुई। वैसे रेल के, रेल में जब भी दुर्घटना होती है तो दुर्घटना का जिम्मेवार किसी न किसी संगठन को, किसी न किसी आंदोलन को लगाया।
आप में झांकने की ज़रूरत है, क्योंकि उसकी ट्रैकिंग सिस्टम पूरी प्रणाली ही समाप्त हो चुकी है। वो रेलवे की पटरियों को ठीक करने की ज़रूरत है, रेलवे में सुविधा मुहैया कराए जाने की ज़रूरत है। इस संदर्भ में यदि माल ये भाड़ा बढ़ाए जाने का एक तरफ सरकार ने निर्णय लिया है तो उस संदर्भ में उसको दूसरी तरफ ये भी निर्णय लेना चाहिए कि कैसे हम पटरियों को सुरक्षित रखें, कैसे रेल यात्रियों के जीवन को सुरक्षित रखें, ताकि एक स्थान से दूसरे स्थान तक वो सही रूप में जा सकें। जब हम रेल में बैठते हैं तो ऐसा लगता है मानो हम अपना जान जोखिम में डाल चुके हैं और मरने के लिए जा रहे हैं उसमें। तो इस स्थिति से बचने के लिए सरकार क्या निर्णय ले रही है? यदि रेल भाड़े में बढ़ोतरी की है सरकार ने तो उसको ये करने के लिए भी आगे आना होगा, तभी जाके जनता में एक संतोष की भावना पनपेगी। वैसे कोई एक दिन का ये काम नहीं है, बहुत दिनों से ये चला आ रहा सिलसिला है और ये इस सरकार या उस सरकार या उसकी दोष या आलोचना का समय नहीं है। समय है सिर्फ इसमें सुधारवादी दृष्टिकोण का। यदि सारे लोग, सारी जनता यदि ये समझ ले कि हमें सुधार करना चाहिए, क्योंकि इसमें सिर्फ सरकार ही नहीं कुछ कर सकती है, सरकार के साथ साथ हम।
चलिए पुष्कर पुष्कर जिस तरीके से वहाँ के स्थानीय लोग बता रहे हैं कि कम से कम जो पुष्कर, अगर आप मेरी बात सुन रहे हो तो मैं कहूँगा कि जिस तरीके से आपने लोगों की राय सुनाई और खास तौर पर लोगों का ये कहना है कि जब बुलेट ट्रेन चलाने का सपना देखा जा रहा है और आम ट्रेन और राजधानी ट्रेन सुरक्षित नहीं है तो बुलेट कैसे चलेगी? तो इसको लेकर जो आपने अपनी राय रखी और साथ में जो आपके साथ लोग थे उनके आपने उनसे बातचीत करके एक बताने की कोशिश की कि आम आदमी क्या सोच रखता है रेलवे को लेकर, रेलवे की सुरक्षा को लेकर। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े। लेकिन हम जरूर कहेंगे इस पर आप नजर बनाए रखें कि जिस इलाके में वहाँ से चीजों का निकलना बहुत जरूरी है कि खास तौर पर किसी घटना के लिए क्या सिर्फ एक सेफ पॉइंट होता है किसी का नाम लेकर इंगित कर देना, या वाकई नक्सल समस्या उस इलाके के लिए बड़ी चुनौती थी, उसके चलते हादसा हुआ है। लेकिन आपने इस जुड़े हमारे साथ, इसके लिए आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर आपसे संपर्क करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे आगे कि कैसे इन चीज़ों से निपटा जा सकता है और स्थानीय लोग इस समाधान के लिए क्या करते हैं, क्योंकि बिहार के लोग रेलवे को लेकर ज़्यादा विजिलेंट रहे हैं, क्योंकि रेलवे को बिहार से लालू मिले, रेलवे को बिहार से पासवान मिले, जो कि लंबे समय तक रेल मंत्री रहे। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे भोजराज जी, जिस तरह की बात चल रही है कि जब आम यात्री सुरक्षित नहीं है और सबसे बड़ी बात आ रही है कि आम ट्रेन सुरक्षित नहीं है, तो बुलेट ट्रेन का सपना क्या साकार होता आपको दिखता है ऐसे माहौल में?
सब कुछ हो सकता है, वनस्पति राजनीतिक इच्छा शक्ति कोई दिखाए।
जी।
मैंने जनवरी सन पिचहत्तर में एक अधिकारी के रूप में रेलवे को ज्वाइन किया, तब से और जब मैंने वॉलंटियर रिटायरमेंट लिया 2007 तक कितने ही रेल मंत्री देखे, उसमें केवल एक ही रेल मंत्री ने प्रभावित किया, वो थे स्वर्गीय श्री माधवराव सिंधिया, जिन्होंने एज ए सीईओ रेल को चलाया।
जी। जी। जी।
अदरवाइज जितने मंत्री हुए, रेल मंत्री हुए, सबने अपनी राजनीतिक इमेज चमकाने के लिए रेलवे का केवल दोहन किया, रेलवे का इस्तेमाल किया। जब राजनीतिक प्रमुख रेलवे का इस तरह दोहन करेगा तो फिर नीचे के अधिकारी और कर्मचारियों की तो फिर बात ही अलग है।
जी।
रेलवे में आज भी एक्सीडेंट के टाइम पे देखिए कि रेल का आदमी किस तरह मशीन की तरह काम करता है, अपना निर्णय खुद लेता है और मिनिमम टाइम में रेस्टोरेशन होता है।
जी।
आर्मी के अधिकारी और आर्मी के लोग भी जब देखते हैं तो दांतों तले उंगली दबा लेते हैं कि रेल के लोग किस तरह काम करते हैं। लोगों के अंदर, रेल के कर्मचारियों के अंदर भी इच्छा शक्ति है, लेकिन कोई उनको गाइड तो करे, कोई उनको निर्देशित तो करे, खुद खड़े होके काम तो कराए, खुद उनको बताए तो ऐसे नहीं है काम ऐसे होगा।
जी। जी। सीधे
जब ऊपर से ढीला ढाली होगी तो नीचे फिर ढीला रहे। अदरवाइज आप याद करिए इमरजेंसी के दिन यही ट्रेन, यही स्टाफ, यही सब कुछ, सौ बुराइयाँ सही रिजर्वेशन वो इमरजेंसी में, लेकिन रेल टाइम से चलती थी।
जी। जी।
क्यों? केवल डंडे का डर था।
मैंने सीधे तौर पे भोजराज जी का मानना है कि अगर डंडे का डर है तो सब कुछ हो सकता है, क्योंकि इच्छा शक्ति की का भी कमी नहीं है, संसाधन की भी कमी नहीं है। लेकिन सिर्फ कहा जाए तो अभी तक जो रेल मंत्री हुए हैं, खासतौर से भोजराज जी के शब्दों में कहें तो माधवराव सिंधिया को छोड़कर जितने भी रेल मंत्री हुए उन्होंने सिर्फ दोहन किया है रेलवे का, और उन्होंने कोई पॉजिटिवनेस के साथ काम नहीं किया है। क्योंकि रेलवे को अगर आगे बढ़ाना है तो पहले मुखिया को ठीक होना पड़ेगा, और जब कहते हैं कि घर का मुखिया ठीक होता है तो नीचे तक वो चीज़ें चल कर जाती हैं और नीचे भी उसी तरह के वातावरण बन जाते हैं। हम बात करेंगे अगले दो मेहमानों से भी, लेकिन उनसे बात करें उससे पहले खासतौर पर इस पर नजर डालना जरूरी है कि आज जिस तरीके से रेल हादसे के बाद सियासत का वातावरण बना, क्या जरूरत थी कि बिना किसी जाँच रिपोर्ट के प्रथम दृष्टया रिपोर्ट आए हुए रेल मंत्री खुद इस बात की बयानबाजी कर दें कि ये नक्सली हमला हो सकता है, और एक घंटे के अंदर ही देश के गृह मंत्री इस बात का खंडन कर दें। स्थानीय स्तर पर जिले के डीएम और जिले के एसपी पहले तौर पे वो बोल रहे हैं कि नक्सली हमले का कोई यहाँ पे संभावना नहीं है, नक्सली संभावना सीधे सीधे इंकार कर रहे हैं। उसके बावजूद रेल मंत्री को ये फीडबैक किसने दिया कि नक्सली हमला हो सकता है? आखिर वो कौन से अधिकारी थे, क्या वो अपनी जिम्मेदारी से बचने की कोशिश कर रहे थे? तो हमले को लेकर जिस तरह की सियासत हुई है, पहले उस पर नजर डाल लेते हैं।
कैसे हुआ ये सब? क्यों पटरी से उतर गई दिल्ली की ओर दौड़ती राजधानी? कौन है चार जिंदगियों का गुनहगार? ये हादसा है या फिर लाल आतंक की हरकत? जी, डिब्रूगढ़ दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस के साथ जो हुआ उसमें माओवादियों का हाथ होने की आशंका को खारिज नहीं किया जा सकता।
कि आज रात से ही ये इस सारण में और तिरहुत में माओइस्ट बंद का ऐलान था और उसके बारे में उन्होंने टोटल बंद रखने की बात कही थी। और पिछले पहले भी ऐसे समय में कुछ दुर्घटनाएँ हुई हैं, ट्रैक में ब्लास्ट हुआ है, हम इसे रूल आउट नहीं कर सकते।
रेलवे के जिम्मेदार अफसर का है ये बयान, लेकिन रेल मंत्री अभी कुछ भी कहने से बच रहे हैं। सदानंद गौड़ा बोले हैं, जाँच होगी, कारण बताएँगे।
Certainly at this juncture I am not in a position to say anything unless and until I have certain interactions with My officers.
वैसे इस हादसे में नक्सलियों का हाथ होने के पीछे कई कारण गिनाए जा रहे हैं। रेलवे अधिकारियों का कहना है कि मौके पर बड़ा सा गड्ढा है जो विस्फोट से बना है। वहीं इस इलाके में नक्सलियों ने बंद बुलाया था। इसके चलते नक्सली ट्रेन दुर्घटना कर लोगों में खौफ फैलाना चाहते हों। इसके साथ ही इसी ट्रैक पर लगभग 60 किलोमीटर की दूरी पर एक मालगाड़ी भी पटरी से उतर गई। हादसा बिहार के छपरा जिले में हुआ। ये जिला बरसों से नक्सल प्रभावित है। नक्सली पहले भी कई बार यहाँ रेल पटरियों को विस्फोट से उड़ा चुके हैं, लेकिन प्रशासन नक्सली वारदात से साफ इनकार कर रहा है।
मुझे लग रहा है या मेरे पुलिस ऑफिसर्स ने जो देखा है, प्राइमा फेसी ये उस तरह का मामला नहीं लगता है और ये जगह भी जो है वो शहर से दो किलोमीटर की दूरी पे है और level crossing level crossing gate है यहाँ पे जो कि मैन किया जाता है।
पर इन सब दांवों प्रतिदावों से दूर सियासत अपने में मशगूल है। नीतीश सवाल कर रहे हैं सरकारों पर, एक जरूरी सवाल।
अगर रेलवे को ऐसा लगता है कि ये नक्सलियों का ये काम हो सकता है या कोई सेबोटाज है तो जब किसी इलाके में नक्सली संगठनों के द्वारा बंद का आह्वान किया जाता है या उसका खतरा होता है तो वैसी स्थिति में रेलवे पायलट इंजन चलाती है ट्रेन के आगे। तो प्रश्न यह है कि अगर उनको ऐसा प्रतीत हो रहा है घटना के तुरंत बाद तो क्या पायलट इंजन उन लोगों ने चलाया था उसके आगे?
सवाल जायज है, जवाब रेल मंत्रालय दे नहीं रहा। सवाल ये कि राजधानी एक्सप्रेस से गुजरने के लिए पायलट इंजन चलाया गया या नहीं। नक्सलियों का बंद था तो सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम क्यों नहीं थे? और सवाल ये कि राजधानी एक्सप्रेस जैसी बड़ी ट्रेन में हादसा कैसे हो गया? अहमद अब्बासी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, APN.
आपने देखा किस तरीके से दुर्घटना के बाद सियासत का वातावरण बना हुआ है। मैंने तो बिहार में दो ही रेल मंत्री बोले थे, तीसरा नाम मैं भूल गया था कि नीतीश कुमार भी बिहार से आते हैं, ये भी रेल मंत्री रहे हैं। और जिस तरीके से जिस मुद्दे को उठाया उसी मुद्दे को हिलाल साहब ने भी उठाया था कि जब इस इलाके में राजधानी चल रही थी और नक्सली हमले की बात है या नक्सल इलाके की बात है तो फिर वहाँ पे पायलट इंजन क्यों नहीं चल रहा था। हम वैसे तो बात करना चाहते थे राजनीतिक मेहमानों से, लेकिन भोजराज जी आपसे जानना चाहते हैं, जो हिलाल साहब ने सवाल उठाया था उसको लेकर सेम वही बयान आप नीतीश कुमार भी बोल रहे हैं कि पायलट इंजन क्यों नहीं था। और दूसरी बात की रिफॉर्म को लेकर भी बात आ रही है कि पिछले 20 सालों में रेलवे को लेकर कोई रिफॉर्म नहीं हुआ, तो क्या ये सच्चाई है कि सब होना चाहिए था, और अगर कमी कहीं है तो कहाँ आप देखते हैं?
ये तो सच्चाई है कि रेलवे में रिफॉर्म नहीं हो रहा है और इसकी मुख्य जड़ है रेलवे बोर्ड।
जी।
देखिए, रेलवे बोर्ड में रेलवे के पदे ये सदस्य होते हैं,
जी।
उनके सदस्य के पास विभाग होते हैं, हर एक विभाग के पास उनका मेंबर नहीं होता।
जी।
और कई बार तो ऐसा होता है कि उनके पास जो विभाग होते हैं उनकी ए बी सी डी भी मेंबर नहीं जानता, लेकिन मिनिस्टर के सामने वही रिकम वही उनको प्रेजेंट करेगा, वही बताएगा क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए।
जी। जी।
उसके मन में भी चोर है, वो कहता है कि मेरा विभाग बढ़े, जो मेरा सौतेला विभाग है उसका क्यों बढ़े।
जी।
ये सब भावनाएं हैं और इन सब भावनाओं पे रिपोर्ट भी अलग अलग समितियों की रिपोर्ट भी रेलवे बोर्ड में
जी।
उपलब्ध है।
जी।
रेलवे को सुधारने के लिए रेलवे बोर्ड का सुधारना बहुत आवश्यक है। दुनिया भर के माफिया जो रेलवे मटेरियल परचेज करने से लेके और मैन्युफैक्चरिंग तक, उसमें रेलवे बोर्ड का सीधा सीधा इन्वॉल्वमेंट है।
जी। जी।
पॉलिसी में सीधा सीधा इन्वॉल्वमेंट है। जिस विभाग की पॉलिसी है उसको विश्वास में लिया नहीं जाता, जिस विभाग की तकनीक है उसको विश्वास में नहीं लिया जाता। आप ये बताइए कि आज दुनिया की रेलवे इतने आगे बढ़ गई, क्यों अपनी क्यों पीछे पड़ी है?
जी।
क्यों कि रेलवे में जो विभाग शुरुआती रेल के शुरुआती दौर में बहुत छोटे थे, वो आज तकनीकी तरक्की के कारण बहुत बड़े बड़े बन गए।
जी।
वो, और वो चाहें तो हर मानवीय भूल की दुर्घटना को रोक सकते हैं तकनीकी रूप से।
जी।
उनका कोई महत्व ही नहीं है, कोई सही नहीं है, उनका कोई मेंबर नहीं है। कितनी ही ऐसी बातें हैं। और इन सब पे रेलवे बोर्ड के पास अलग अलग समितियों की रिपोर्ट है, सीआरएस की तो सीसीआरएस की तो खैर रिपोर्ट है ही, उन सब का पे ही यदि इंप्लीमेंट कर दी जाए तो दुर्घटनाएं काफी हद तक रुक जाएंगी।
जी। आईपी सिंह साहब, सीधे तौर पर सवाल उठे हैं दो तरह से, क्योंकि अपोजिशन के तौर पर बात की जाए तब भी कांग्रेस के नेता हिलाल साहब ने आपके बगल से बैठकर आवाज उठाया कि आखिर पायलट ट्रेन कहाँ थी, और दूसरा नीतीश कुमार जो रेल मंत्री रह चुके हैं उन्होंने भी कहा कि अगर नक्सल प्रभावित इलाके से राजधानी गुजर रही थी तो उसका पायलट इंजन कहाँ था। प्रथम दृष्टया क्या इस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी तुरंत फिक्स नहीं होनी चाहिए थी? जांच की रिपोर्ट तो उस बात को लेकर आती कि ट्रेन पटरी से उतरी कैसे, लेकिन पहला सवाल तो यही उठता कि पायलट इंजन था कहाँ।
विनय जी, हम सबको इंतजार करना होगा और मैं समझता हूं कि जो रेलवे मिनिस्टर हैं बहुत ही सिंसियर हैं और वो कर्नाटका के सीएम रहे हैं और बहुत ही एक्टिव हैं। वो सारी रिपोर्ट सामने आएगी और कुछ वक्त बीजेपी को चाहिए, क्योंकि रेलवे में जो ट्रांसफॉर्मेशन होना है उसके लिए बीजेपी को कम से कम दो से तीन साल का वक्त लगेगा और बीजेपी वो सब कुछ करके देने वाली है जिसकी देश की जनता इंतजार कर रही है और देश की जनता ने बीजेपी को बदलने के लिए जो मैंडेट दिया है उसके लिए बीजेपी कमिटेड है और निश्चित रूप से मेजर ट्रांसफॉर्मेशन रेलवे सेक्टर में होगा, बुलेट ट्रेन भी चलेगी और ये सब हादसे इतिहास में दर्ज हो जाएँगे, उसके लिए थोड़ा वक्त की जरूरत है।
हिलाल साहब, जनता से जब जनादेश मांगा जा रहा था उस समय बीजेपी के जो प्रधानमंत्री पद के उस समय के उम्मीदवार थे, जो कि प्रधानमंत्री आज की तारीख में देश के हैं, उन्होंने कहा था साठ साल के बदले में साठ महीने दीजिए। एक महीने लगभग हो गए बस्ती रेल हादसे को, जिसमें गोरखधाम एक्सप्रेस पटरी से उतरी थी, कई लोगों की जानें गई थी। डेढ़ साल में किस तरीके के ट्रेन हादसे हुए हैं, कहाँ कहाँ ट्रेन हादसे हुए, हम उस पर भी नजर डाल लेते हैं, फिर आप उसमें फाइनल कमेंट लेंगे कि आखिरकार इसका समाधान क्या है। क्योंकि डेढ़ साल के हादसों पर नजर डालना इसलिए जरूरत है क्योंकि आप कह सकते हैं कभी हमारी सरकार को एक महीने में हम एक महीने में क्या कर लेंगे, लेकिन डेढ़ साल में कहाँ कहाँ हादसे हुए उस पर नजर डालती हुई ये रिपोर्ट।
2013 में रेल हादसों पर नजर डालें तो 10 अप्रैल 2013 मुजफ्फरपुर यशवंतपुर ट्रेन चेन्नई में अड़ाकोड़म के पास पटरी से उतरी। हादसे में एक यात्री की मौत हो गई, जबकि एक यात्री घायल हो गया। 19 अगस्त 2013 सहरसा पटना राज्यरानी एक्सप्रेस ट्रेन से सहरसा के पास धामरा स्टेशन पर 35 लोग कुचलकर मर गए। 2 नवंबर 2013 अलापुझा धनबाद एक्सप्रेस से गोटलाम के पास 10 लोग कटे, 20 लोग घायल। 15 नवंबर 2013 मंगला एक्सप्रेस के 13 डिब्बे नासिक के पास पटरी से उतरे, चार की मौत, 12 घायल। 28 दिसंबर 2013 बेंगलोर नांदेड़ एक्सप्रेस एसी कोच में आग से 26 की मौत, 12 घायल। 2014 के हादसों के बारे में बात करें तो 20 मार्च 2014 मुंबई के पास टिटवाला में लोकल ट्रेन के छह डिब्बे पटरी से उतरे, एक युवक की मौत, नौ लोग घायल। 18 अप्रैल 2014 आसन गाँव के पास फैजाबाद लोकमान्य तिलक टर्मिनल एक्सप्रेस का इंजन और डिब्बा पटरी से उतरा, कोई हताहत नहीं हुआ। 4 मई 2014 Dewa junction Sawantwadi passenger train Roha के पास पटरी से उतरी, 20 लोगों की मौत, 100 लोग घायल। 26 मई 2014 दिल्ली से गोरखपुर जा रही गोरखधाम एक्सप्रेस खलीलाबाद स्टेशन के पास मालगाड़ी से टकराई, 25 मुसाफिरों की मौत, 50 से ज्यादा घायल। Bureau report, APN.